हेलो एवरीवन, बच्चों आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास फिफ्थ के paryavaran adhyayan की किताब AasPass का पाठ बारह, khatm ho jaye to. तो बच्चों आपने ये पाठ पढ़ा ही होगा। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे इस पाठ के question answer. तो बच्चों वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बच्चों शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, गाड़ियाँ किस किस चीज़ से चलती हैं? तो बच्चों सभी वाहन पेट्रोल, डीजल, सीएनजी, बैटरी से चलते हैं, जबकि साइकिल और रिक्शा मानव बल द्वारा चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्या गाड़ियों से निकलने वाले धुएं से हमें कुछ परेशानी हो सकती है? तो हाँ बच्चों, धुएं से सिर दर्द, बेचैनी, खांसी, दमा एवं फेफड़ों का संक्रमण हो सकता है। इससे वातावरण में ऑक्सीजन की कमी होती है। अगला क्वेश्चन है, भारत में तेल के भंडार किस किस राज्य में हैं? तो बच्चों भारत में तेल के भंडार असम, गुजरात, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश में हैं। अगला क्वेश्चन है, जमीन के बहुत अंदर से तेल के अलावा और क्या-क्या मिलता है? तो जमीन के बहुत अंदर से तेल के अलावा खनिज तत्व, लोहा, सोना, चांदी, अभ्रक, कोयला आदि मिलता है। क्वेश्चन है, अगर इसी तरह सड़कों पर वाहनों की संख्या बढ़ती रही तो क्या-क्या समस्याएं हो सकती हैं? जैसे सड़क पर ट्रैफिक बढ़ जाएगा। अपने विचार लिखो। आंसर है बच्चों, अगर इसी तरह सड़कों पर वाहनों की संख्या बढ़ती रही तो ट्रैफिक बहुत अधिक बढ़ जाएगा, जिससे प्रदूषण भी बढ़ेगा और पेट्रोलियम पदार्थों का दोहन होगा। सड़क पर होने वाली दुर्घटनाओं की संख्या बहुत अधिक बढ़ जाएगी। अगला क्वेश्चन है, सड़कों पर वाहनों की बढ़ती संख्या से आई परेशानियों को कम करने के लिए कुछ तरीके सुझाओ। तो बच्चों इसका आंसर है, सड़कों पर वाहनों की बढ़ती संख्या से आई परेशानियों को कम करने के लिए निम्न सुझाव हैं। पहला है, ज़्यादा से ज़्यादा बसों व मेट्रो रेल का उपयोग किया जाए। दूसरा है, कार पुल का तरीका अपनाया जाए। तीसरा है, ट्राम आदि की व्यवस्था होनी चाहिए। क्वेश्चन है, पेट्रोल और डीजल की कीमत क्यों बढ़ रही है? तो बच्चों आंसर है, पेट्रोलियम पदार्थों के भंडार सीमित हैं तथा इनका उपयोग दिनों दिन बढ़ता ही जा रहा है, इसीलिए अधिक मांग व कम उपलब्धता के कारण इनकी कीमतें बढ़ रही हैं। अगला क्वेश्चन है, डीजल कहाँ-कहाँ इस्तेमाल किया जाता है? तो बच्चों डीजल का इस्तेमाल जनरेटर में, फैक्ट्रियों में, बस, रेल, ट्रैक्टर आदि में होता है। अगला क्वेश्चन है, तुम्हारे गांव या शहर में एक हफ्ता पेट्रोल या डीजल नहीं मिले तो क्या होगा? तो बच्चों एक हफ्ता पेट्रोल या डीजल न मिलने से यातायात की व्यवस्था चरमरा जाएगी, इससे सभी वाहन बंद हो जाएंगे, जनजीवन पर बुरा असर पड़ेगा।
अगला क्वेश्चन है, तेल बचाने के तरीके सुझाओ। तेल बचाने के निम्न तरीके हैं, साइकिल की सवारी करें, निजी वाहन की जगह मेट्रो रेल बस का प्रयोग करें। तीसरा है, सौर ऊर्जा का अधिक उपयोग करें। क्वेश्चन है अब, उपले कैसे बनते हैं? तो बच्चों सभी जानते होंगे जो गांव से बिलोंग करते हैं, गाय या भैंस के गोबर को थाप कर उपले बनाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, तुम्हारे घर में और आसपास खाना बनाने की जिम्मेदारी किसकी है? तो हमारे घर में मेरी माँ खाना बनाती हैं। हमारे आसपास खाना घर की महिलाएं बनाती हैं। कुछ अमीर घरों में खाना बनाने के लिए नौकर या नौकरानी भी होते हैं। अगला क्वेश्चन है, अगर वे लकड़ी या उपलों में खाना बनाते हैं तो धुएं से किस तरह की परेशानी होती होगी? तो बच्चों धुएं से खांसी, फेफड़ों की बीमारी, दमा एवं आंखों से पानी आना इत्यादि हो सकता है। अगला क्वेश्चन है, पिछले दस सालों में तुम्हारे इलाके में खाना पकाने के लिए किस चीज़ का इस्तेमाल बढ़ा है और किस चीज़ का घटा है? तो इसका आंसर है एलपीजी व बिजली का इस्तेमाल बढ़ा है, जबकि कोयले, उपले एवं लकड़ी का इस्तेमाल घटा है। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.